गाइस टीम इंडिया पुरी दुनिया में अपने बहतरी इन बैस्टमेंड के लिए जाना जाता है इसलिए आपने ICC के ODI के बैस्टमेंड की रेंकिंग में नमबर वान की पोजिशन में कई बार इंडियन बैस्टमेंड को देखा होगा वहीं बात करें हम टीम इंडिया के गेंदबाजों की, तो गिनेच उन ऐसे गेंदबाज हैं जिन्हों ने ICC के बॉलिंग रेंकिंग में नमबर वान की पोजिशन को हासिल किया होगा लेकिन 2023 में इंडिया के फास्ट बोलर मुहम्मस सिराज ने ICC की बॉलिंग रैंकिंग में नमबर वान की पोजिशन को हासिल किया है जो कि टीम इंडिया और इंडियन फैंस के लिए काफी ज़्यदा एक प्राउड मुमेंट है दरसल इंडिया और नीजिलेंड के खिलाफ हुए वंडे मुकावले में मुहम्मस सिराज ने यहां मुकाम हासिल किया था लगतार एक सालों से बैतरिन प्रफोवेंस करने के बाद उन्हें यहां पोजिशन मिली है इस लिस्ट में कई बैतरिन गेंदबाज है जिनने मुहम्मस सिराज ने पीछे छोड़कर नमर वान का ताज को हासिल किया है वैसे मुहमस सिराज का फोम में होना टीम इडिया के लिए काफी ज़्यदा जरू ही है गाइस क्यूंकि 2023 का वर्लकप इसी साल 2023 में भारत में खेला जाएगा जिसमें भारत के गिनवाजों का रूल बहुत ही इंपोर्टन होने वाला है वैसे आपको क्या लगता है क्या टीम इडिया 2011 के हिस्ट्री को फिर से रिपीट कर पाएगी या नहीं कमेंट सेक्शन में बताएं अगर वीडियो ची नहीं तो लाइक से सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंकि